लाइफ में ऐसा कई बार हो सकता है कि आप जो चाहो वो आपको ना मिले लेकिन ऐसा कभी नहीं हो सकता कि आपको वो ना मिले जो आप डिजर्व करते हो और इसी बात नहीं है कि आपको वो नहीं मिलेगा जो आप चाहते हो आपको सब कुछ मिलेगा लेकिन शर्त है कि पहले खुद को उन चीजों के लायक बनाना पड़ेगा डेली अकेले में अपने अंदर ये अंदर फील करके पुरे दिल से अपने आप से बोलना है ये होगा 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 इस काम को मैं करूँगा, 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 अपने अंदर ये अंदर अपने बिलीफ्स को इतना स्ट्रोंग बना लो कि दुनिया की सारी ताकत है छोड़ी पड़ जाए, आपके बिलीफ्स क्या आगे, पहले अपने बिलीफ्स को स्ट्रोंग बना लो, और बाद में बलती सभी अपने मुझ से ये मत कहिना कि कल से पक्का क्योंकि यही एक वो मोमेंटे चुन डिसाइड कर देगा कि आप जहां पर हो वहां से आगे बढ़ भी पाओगे या नहीं जब भी मन में सब बेहुदा सवाल आता है कि कल से पक्का करूँगा तो अपने आप से एक सवाल करना कि कल ये सा क्या खासे जो आज नहीं है लाइफ में बत हमेशा याद रखना कि अगर आप किसी भी काम को कल पर टालते हो तो समझ लेना कि आप कल भी उस काम को कल पर ही टालोगे क्योंकि अगर आप उस काम को करना चाहते होंगे तो आप कल पर नहीं टालोगे उसी वक्त उस काम को कर दोगे तो किसी भी काम को कल पर मट्टालो जो करना है आज क्यों नहीं, अभी क्यों नहीं और इतनी प्रेक्टिस करो, इतनी प्रेक्टिस करो की परफेक्शन तक पहुचाओ लगातार करो, डेली करो और कुछ टाइम के लिए सारी चीजों को साइट कर दो और अपने गोल से ही रिलेटेट वीडियो को देखो, उससे ही रिलेटेट बुक्स पढ़ो, उससे ही रिलेटेट लोगों से मिलो और जितना हो सके, सोसल मीडिया से दूर रहो और अगर use भी करना है तो सिर्फ और सिर्फ अपने goal से ही related post पढ़नी है उससे related videos देखनी है उससे ही related सब कुछ करना है मतलब अब आप सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ के बारे में सोच रहे हो आज तक आपका mind आपको control कर रहा था आज आप अपने mind को control कर सकते हो धोरे ही दिनों में आप देखोगे कि मेरे अंदर से इतनी energy निकल के से रही है मेरे अंदर से इतनी power आ के से रही है power तो आप सब के अंदर भरी पढ़िए बस जर्वत है तो उस power को बाहर निकाल लेगी अगर आज के दिन आप कुछ ऐसा काम करना चाहते हो जिसे की indirectly किसी की life में बहुत बड़ा change आ सकता है तो आज किसी से भी जाकर उस इनसान से जो अपनी जिन्दगी में कुछ कर रहा है उससे जाकर बस इतना सा के दो कि यार तु जो ये कर रहा है न तु ये कर जाएगा या फिर जो भी काम वो कर रहा है बहले ही उसका काम अच्छा ना हो लेकिन पूरे दिल से कर रहा है तो उससे जाकर बस इतना सा के दो कि यार तु ये काम बहुत अच्छा करता है ये दुनिया हर इनसान पर हसने में लगी है हर इंसान का मजाग उड़ाने में लगी है हर इंसान को नीचे गिराना चाहती है और कभी कभी हम भी कुछ इसा कह जाते हैं जिसे की सामने वाले की feeling hurts हो जाती है आपको कोई हक नहीं है किसी को भी कुछ भी कलत बोलने का या तो आप चुप रहो और अगर कुछ कहना भी है तो सही कहो आज अगर आप यह काम करते हो तो इससे बड़ा काम आपकी जिन्दगी में और कुछ नहीं हो सकता